The big breaking इस टाइम की बहुत बड़ी खबर सामने आई है, जहां Rishabh Pant नजर आए Team India के साथ प्रैक्टिस सेशन में। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस बहुत करीब है, इंडिया वर्सेस इंग्लैंड की टेस्ट सीरीज चालू होने वाली है, लेकिन Rishabh Pant की बात अभी बहुत ज्यादा हो रही है और ऐसे में Rishabh Pant नजर आए हैं Team India के साथ उनके प्रैक्टिस सेशन में। दरअसल इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान की टी ट्वेंटी I series चल रही है, दो मुकाबले वहां पे Team India जीत चुकी है, सीरीज जीत चुकी है। ऐसे में तीसरे मुकाबले के प्रैक्टिस सेशन में जो कि चिन्नास्वामी स्टेडियम में चल रहा था, वहां पे Rishabh Pant Team India के साथ नजर आए।
बिल्कुल, Rishabh Pant काफी टाइम से Team India से बाहर चल रहे हैं क्योंकि वो इंजर्ड थे, लेकिन अब Rishabh Pant के फैंस के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि वो अभी चिन्नास्वामी में प्रैक्टिस करते हुए भी नजर आए, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी करते हुए भी नजर आए। तो इससे माना जा रहा है कि Rishabh Pant जो है वो जल्द से जल्द मैदान में वापसी कर सकते हैं।
बिल्कुल, बहुत बड़े खिलाड़ी हैं Rishabh Pant, specially India versus South Africa के जब टेस्ट मैचेस हुए थे और वहां पे पहला टेस्ट मैच Team India हार गई थी, तो संजय मांजरेकर ने भी एक बयान दिया था कि बैटिंग वीक नजर आई Team India में और ऐसे में Team India में एक खिलाड़ी जिसने कंसिस्टेंसी दिखाई है टेस्ट में कि वो केवल और केवल Rishabh Pant है।
हम्म
ये संजय मांजरेकर के वर्ड से, क्योंकि Rishabh Pant ने बहुत प्रूव करा है। ऑस्ट्रेलिया वाली सीरीज याद आती है जहां पर Rishabh Pant ने कमाल की बैटिंग करी थी डिफिकल्ट कंडीशंस में। और Shweta, T twenty world cup दो हज़ार चौबीस बहुत करीब है, सब टीम्स तैयारी कर रही है। ऐसे में जब टेस्ट की बात होती है, जब वर्ल्ड कप की बात होती है, तो वहां पे Rishabh Pant की बात जरूर होती है, क्योंकि वो खिलाड़ी ही कुछ ऐसे हैं।
बिल्कुल, Rishabh Pant को अगर वो सही होते तो डेफिनेटली वो ओ डी आई वर्ल्ड कप भी खेले थे और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी खेलते, लेकिन अभी बहुत बड़ा एक फैक्टर होता है ना कि देखिए के एल राहुल को लोग कंसीडर कर रहे हैं कि विकेट कीपर बैट्समैन के रूप में आप के एल राहुल को खिला सकते हैं, लेकिन के एल राहुल का अगर आप स्ट्राइक रेट देखें टी ट्वेंटी में तो एक सौ पैंतीस का है, जो कि खराब कहीं से भी नहीं है।
बिल्कुल, हम्म
लेकिन अगर Rishabh Pant को आप देखें टी ट्वेंटी I में और आप के एल राहुल को टी ट्वेंटी I में देखें तो बहुत फर्क आ जाता है वहां पे, क्योंकि Rishabh Pant ऐसे मतलब एक बल्लेबाज है जो टेस्ट में टी ट्वेंटी वाले इनिंग खेलते हैं, मतलब कोई अगर टेस्ट को एंटरटेनिंग बनाता है तो वो Rishabh Pant जैसा बल्लेबाज ही है।
बिल्कुल, एग्जैक्टली,
ऐसे में अगर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में Rishabh Pant नहीं होते तो ये बहुत बड़ा एक बोलते हैं ना कि Team India के लिए लॉस हो, लॉस होगा।
बिल्कुल
अगर वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेलते तो बहुत अच्छी बात होती, लेकिन वही कि अभी Rishabh Pant विकेट कीपिंग नहीं कर सकते हैं, तो अगर आप एज ए स्पेशलिस्ट बैटर उन्हें रखोगे तो फिर किसी एक बल्लेबाज की जगह जाएगी।
बिल्कुल Uh, बिल्कुल Rishabh Pant और के एल राहुल का अगर कंपैरिजन करें श्वेता, के एल राहुल को प्रायोरिटी पर रखा है, अच्छी बैटिंग के एल राहुल ने करी और कीपिंग भी कमाल करी है।
अच्छी बैटिंग के बिल्कुल, हाँ हाँ बिल्कुल,
लेकिन जब Rishabh Pant की बात करते हैं तो उनके अगर पुराने आप रिकॉर्ड्स देख लेंगे, कीपिंग लाजवाब करते हैं, बैटिंग लाजवाब करते हैं और साथ ही साथ इनके नाम के आगे एक नाम लगता है, वो है मैच विनिंग प्लेयर, क्योंकि ये खिलाड़ी ही कुछ ऐसे हैं, ये जाने जाते हैं कि मैच Team India को जिताएंगे। एक फिनिशर, बैलेंस चाहिए तो बैलेंस है इनके पास, इनके पास वो पेशेंस है और इनके पास वो टी ट्वेंटी I वाली आक्रमण वाली बल्लेबाजी है जो ये Rishabh Pant ने बहुत बार करके दिखाई है।
हम्म
I P L में बहुत अच्छा खेलते हैं और साथ ही साथ कीपिंग का फैक्टर भी बहुत कमाल है। लेकिन ऐसे में इंजरी के बाद क्या Rishabh Pant को खेलना चाहिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस, क्योंकि श्वेता, virat kohli, rohit sharma इन्होंने एक साल बाद वापसी करी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। जब इतने दिग्गज खिलाड़ियों पे सवाल उठ सकते हैं तो Rishabh Pant पे तो ऑब्वियसली उठ सकते हैं, क्योंकि इंजरी के बाद रिकवर होने के बाद बैटिंग कैसे कर रहे हो, विकेट कीपिंग कैसे कर रहे हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। और specially T twenty world cup की अगर बात करें तो फिर आप ये बहाने नहीं देख सकते कि इंजरी से वापस आए हो, रिकवरी ढंग से नहीं, क्योंकि फिर आपको अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देना पड़ेगा, अपना बेस्ट कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा Team India के लिए।
बिल्कुल, Rishabh Pant को अब अगर मुझसे पूछा जाए कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, फिलहाल अभी उनकी इंजरी, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंजरी थी, ऐसे हल्की फुल्की कोई माइनर इंजरी नहीं थी, मतलब सड़क दुर्घटना में बहुत ही ज़्यादा बुरी तरीके से इंजर्ड हो गए थे और जिसको रिकवर होने में एक साल से ज़्यादा का समय लग गया।
कार एक्सीडेंट हो गया था।
अभी हम देख रहे हैं एक दो महीने से, दो तीन महीने से मतलब प्रैक्टिस कर रहे हैं, नेट नेट्स में बल्लेबाजी कर रहे हैं, पसीना बहा रहे हैं, तो ऐसे उम्मीद है कि I P L में ये खेलते हुए नजर आएंगे, दिल्ली कैपिटल्स की कप्तानी यही करते हुए नजर आएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन I P L में आपको पता चलेगा कि Rishabh Pant कितने ज़्यादा फिट है, क्योंकि अभी तक हमने इन्हें सिर्फ खबरों में सुना है और नेट्स में बल्लेबाजी करते हुए देखा है कि हाँ भाई Rishabh Pant की फिटनेस इतनी है उतनी है, लेकिन अभी हमने असल मैच में इन्हें बल्लेबाजी करते हुए नहीं देखा है, किसी भी इंटरनेशनल मुकाबले में बल्लेबाजी करते हुए नहीं देखा है।
एग्जैक्टली,
अगर और ऐसे भी खबरें आ रही कि विकेट कीपिंग Rishabh Pant करते हुए नजर नहीं आएंगे, तो ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि विकेट कीपर बल्लेबाज है लेकिन विकेट कीपिंग नहीं करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल
तो ऐसे में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, अभी इस बार का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप मुझे लगता है कि अभी Rishabh Pant को थोड़ा दूर रहना चाहिए। I P L में देख लो परफॉर्मेंस, अगर उसमें अच्छा करते हैं तो फिर उन्हें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में खिलाने में मुझे नहीं लगता कोई हर्ज है।
बिल्कुल बिल्कुल। हालांकि अभी Rishabh Pant को प्रूव करना बाकी है, क्योंकि इंजरी के बाद हमने देखा है कि प्लेयर्स पे सवाल खड़े होते हैं एंड होने भी चाहिए, क्योंकि इंजरी के बाद आप परफॉर्म कैसा करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट रहता है।
होते हैं डेफिनेटली। हम्म
और साथ ही साथ ये तो चलिए श्वेता आपने बताया कि Rishabh Pant को अभी तो नहीं कंसिडर करना चाहिए, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे दिग्गज खिलाड़ी, इनफैक्ट गावस्कर का बयान था जहाँ पे उन्होंने कहा था कि अगर एक पैर पर भी Rishabh Pant फिट है तो उनको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस खिलाना चाहिए, क्योंकि Rishabh Pant ने बहुत क्रूशियल पारियां खेली है पास्ट।
हम्म
अगर इनका देखें, एक मैच विनिंग प्लेयर इनके नाम के आगे क्यों लगता है?
मैच विनिंग पारी।
इसलिए लगता है क्योंकि जब भी ये क्रीज पर होता है तो वहां पे कंफर्म होता है। जैसे virat kohli को देखकर बहुत प्रॉमिसिंग फील होता है, वैसे ही Rishabh Pant को देखकर भी बहुत प्रॉमिसिंग फील होता है। बाकी आप अपना ओपिनियन इस बारे में बता सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में।
हम्म।
तब तक के लिए देखते रहिए Toofan sports. Like share subscribe Toofan sports.